नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं RD News. इस वक्त की बड़ी खबर, साइबर ठगी के आरोपी को पकड़वाया तो की फायरिंग, वीडियो वायरल, छतों से फेंके पत्थर, पिता को खाना देने जा रहे युवक के चेहरे पर लगी गोली। साइबर ठगी के आरोपी को पकड़वाने की रंजिश में घर वालों ने एक परिवार पर पथराव और फायरिंग कर दी। पथराव में मां बेटे घायल हो गए, वहीं पिता को खाना देने जा रहे युवक के गोली लग गई। मामला कामां थाना क्षेत्र के गांव बगीची का है, जहां सोमवार दोपहर तीन बजे का मामला है। इसका वीडियो भी सामने आया है, जिसमें पथराव और फायरिंग करते दिखाई दे रहे हैं। बगीची गांव निवासी जमशेद ने बताया कि दो महीने पहले उसने गांव के शहनाज पुत्र जबरू को साइबर ठगी के मामले में पुलिस को पकड़वाया था। इसके बाद जबरू और उसका परिवार उससे रंजिश रखने लगा। आज अचानक जबरू झगड़े करने लगा। इसके बाद जबरू ने जमशेद पर फायरिंग कर दी। फिर दोनों पक्षों ने एक दूसरे पर पथराव भी किया। घटना के बीच इब्राहिम निवासी डाना अपने पिता को खाना देने के लिए जा रहा था। इस दौरान इब्राहिम के मुंह पर गोली लगी, जिससे वह वहीं गिर गया। स्थानीय लोगों ने इब्राहिम को कामां अस्पताल पहुंचाया, जहां से उसे भरतपुर के आरबीएम अस्पताल रेफर कर दिया गया। फिलहाल दोनों पक्षों में झगड़े के बाद तनाव की स्थिति है, जिसको देखते हुए गांव में पुलिस फोर्स भी तैनात की गई है। पथराव में घायल खेरूना पत्नी जमशेद और उसका बेटा वसीम भी घायल हुआ है। वहीं कामां थाना अधिकारी मनीष शर्मा ने बताया कि जमशेद की पत्नी और बेटे की तरफ से शिकायत मिली है, मामले की जांच की जा रही है, आरोपियों की तलाश जारी है। जहां कामां थाना पुलिस भी पूरे मामले की गहनता से जांच कर रही है और गांव में शांति व्यवस्था कायम करने के लिए पुलिस फोर्स तैनात कर दी गई है। जहां साइबर ठगी के मामले को लेकर दोनों के बीच विवाद बताया जा रहा है, जहां पुलिस को मुखबिरी करने को लेकर पूरा मामला सामने आया है, जिसका वीडियो भी अब सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। जहां दोनों पक्षों की ओर से पथराव की भी सूचना है और वीडियो में भी एक पक्ष दिखाई दे रहा है, जहां दूसरे पक्ष की ओर से भी पथराव किया गया है। जहां पुलिस पूरे मामले की गहनता से जांच कर रही है। जहां भरतपुर आईजी राहुल प्रकाश ने ऑपरेशन एंटीवायरस चला रखा है, जिसे लेकर साइबर ठगों में हड़कंप मचा हुआ है। जहां ग्रामीण इलाके के शरीफ लोग भी पुलिस को सूचना देते हैं और साइबर ठगों को पकड़वाते हैं, लेकिन साइबर ठग सूचना देने वाले लोगों पर भी हमला कर देते हैं। लेकिन पुलिस अब सतर्क हो गई है, साइबर ठगी के विरुद्ध ऑपरेशन एंटीवायरस चला रखा है, जिसे लेकर साइबर ठगों में हड़कंप मचा हुआ है। जहां भरतपुर आईजी राहुल प्रकाश और डीएसपी राजेश मीणा के निर्देशन में ऑपरेशन एंटीवायरस जारी है, जिसके लिए अलग अलग टीमें गठित कर रखी हैं और कामां थाना इलाका सहित मेवात क्षेत्र के साइबर ठगों को पकड़ने के लिए भरतपुर आईजी ने अलग अलग टीम गठित कर रखी है, जो आरोपियों को गिरफ्तार कर रही हैं।